सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलें, ताकि आप देख सकें हमारे नए नए वीडियो।
नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपका हमारे YouTube channel techglr पर। तो दोस्तों आज का वीडियो राजस्थान के जुलाई मंथ में जो कांड हुए हैं उनके बारे में है। तो दोस्तों चलिए विस्तार से जानते हैं कि राजस्थान में पिछले एक महीने में जो पांच कांड हुए हैं ये कहां कहां और किस किस वजह से हुए हैं। तो चलिए दोस्तों, पहला जो मुद्दा आता है वो आप सबको पता होगा कि Pathedi में संगीता कुमारी देवासी के साथ गैंगरेप कर उसकी हत्या कर दी गई थी। और दूसरा जो आप एक ऊँट का फोटो देख रहे हो ये है चूरू जिले के Sardarsehar, जहां ये बेजुबान एक खेत में खाने के लिए गया था। तो वहां पर कुछ तीन जनों के द्वारा उसको भगा भगा के भगाया और फिर जब वो रुक गया थक के तो उसके कुल्हाड़ी से पैर काट दिए गए। तो चलिए तीसरा जो मुद्दा है वो आप एक लड़की का फ़ोटो देख रहे हो जो कि जो कि जालोर जिले के Ramseen गांव से है, जहां ये लड़का सात जुलाई को घर से दोपहर में बैंक का कहकर निकला था, पर बहुत दिनों तक नहीं मिला और पंद्रहवें दिन एक गोचार भूमि पर इसका शव एक पेड़ के नीचे लटकता दिखा। और आप जो चौथा फोटो देख रहे हो, एक बूढ़ा आदमी जो मर चुका है और उसका बेटा उसके गोदी में लेकर बैठा है। तो दोस्तों ये कांड सांचौर जिले के सीतलवाना तहसील के Itada गांव से है, जहां पर एक मुस्लिम भाई और पटेल भाई से एक दूसरे की ज़मीन विवाद में झगड़ा हुआ और जिसके कारण धारावार हथियार से एक दूसरे पर हमला होकर उसके बेटे को गंभीर रूप से घायल कर दिया और उसके बाप को मार दिया। तो दोस्तों जो पांचवा आप एक लड़की का फ़ोटो देख रहे हो उसमें आपको बता दें कि ये बाड़मेर ज़िले के Sindhari तहसील में एक लड़की के साथ रात को करीबन साढ़े ग्यारह बजे घर में घुसकर उसके साथ ज़बरदस्ती करते हैं और जब वो नहीं मानती तो उसका अपहरण करके ले जाकर कहीं अज्ञातवास में उसका रेप कर लेते हैं। जी हाँ, बारिश से बारिश से सब इसके साथ दुष्कर्म करते हैं। तो चलिए दोस्तों सभी न्यूज़ को एक विस्तार रूप से जानते हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो अगर अच्छा लगे तो शेयर ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। चलिए दोस्तों ये सबसे पहला मुद्दा है और सबसे ज़्यादा चर्चित मुद्दा है। ये जालोर जिले के सायला तहसील के Pathedi गांव में है, जिसका नाम संगीता कुमारी देवासी था, जो पंद्रह और सोलह जुलाई को मध्य रात को घर से उसको उठाया गया था और उसके बाद पांच दरिंदों ने इसके साथ रेप किया और दुष्कर्म पूरा करने के बाद कुछ लड़की के साथ गलत करने के बाद उसको मारकर एक पेड़ के नीचे लटका दिया। तो जी हाँ दोस्तों, उसमें अब एक ही बात दिखाई दे रही है कि सबका एक ही कहना है कि अपराधियों को जल्द से जल्द फांसी दी जाए और लड़की को इंसाफ मिले। तो सभी समाज एक हो गए, छत्तीस कौम एक हो गए इस लड़की के लिए लड़ रहे हैं। क्या इस लड़की को इंसाफ मिल पाएगा? आज भी सबके लिए एक ही सवाल है। चलिए दोस्तों ये दूसरा मुद्दा जहां पर चूरू जिले के Sardarsehar का है।
इसमें एक ऊंट जब एक खेत में चरने गया था तो उस बेजुबान के साथ तीन दरिंदों ने उसको भगा भगा के बहुत भगाया और जब वो थक गया तो तीनों दरिंदों ने इसके पैर काट लिए। तो दोस्तों अब इसको भी इंसाफ मिलेगा क्या? सबके लिए एक ही सवाल है, इस बेजुबान की गलती ही क्या थी? अब चूरू निवासियों का सबका कहना है कि ये कांड केरला के हाथिनी को याद दिलाता है। जी हाँ दोस्तों, एक बेजुबान के साथ बेरहमी से कोई मारेगा तो एक कलयुग का निशानी देखे ही। तो चलिए दोस्तों, अब इसको भी इंसाफ मिलेगा क्या? सबके लिए एक ही सवाल है। और चलिए अब तीसरे मुद्दे को जानते हैं। चलिए दोस्तों, तो ये तीसरा मुद्दा जो कि जालोर जिले के Ramseen से है, जिसमें एक युवक का नाम कपिल रावल है, जो कि 7 जुलाई को दोपहर में स्कूटी लेके घर से बैंक की ओर गया था और वो अभी तक वापस नहीं आया था। मृतक के मां का कहना है कि करीब 7 जुलाई को दोपहर में स्कूटी लेके वो बैंक की ओर गया था और उसके बाद जब वो नहीं आया तो दो दिन उसे ढूंढा और 9 जुलाई को जब वो Ramseen थाने में जाकर रिपोर्ट पेश करवाई तो उसकी रिपोर्ट के बाद भी उसकी गुमशुदगी की तलाश में किसी को कोई भनक नहीं मिली। और जब ठीक पंद्रह दिन बाद 22 जुलाई को एक गौशार की भूमि पर शव लटकता हुआ एक पेड़ के नीचे दिखा तो पूरे गांव में हाहाकार मच गया। और उसके बाद मृतक की मां का कहना है कि वो शव नहीं लेंगी। और सबसे बड़ा मुद्दा तो यही है कि ये मर्डर है या फिर सुसाइड। तो जहां तक देखा जाए तो गांव वाले और मां का कहना है कि इस लड़के का मर्डर किया हुआ है। अब सबका एक ही कहना है कि इस लड़के को क्या न्याय मिल पाएगा या नहीं। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं इसका परिणाम क्या होता है। अब चलिए चौथे मुद्दे पर जाते हैं। चलिए दोस्तों, तो ये चौथा मुद्दा है जो कि झांसू जिले के चितलवाना तहसील के Itada गांव से। इसमें ज़मीनी विवाद के कारण दो पक्ष एक दूसरे में लड़ पड़ते हैं, जहां पर एक मुसलमान परिवार और एक पटेल परिवार के बीच झगड़ा होता है, जिसमें मुसलमान परिवार द्वारा दो बाप और बेटे पर हमला किया जाता है और उसके दौरान बाप की मौके पर मृत्यु हो जाती है और बेटा गंभीर रूप से घायल हो जाता है। और ठीक उसी की मौत के बाद पूरा पटेल समाज एक होकर इसके खिलाफ लड़ता है और सबका एक ही कहना है कि इस ज़मीनी विवाद के कारण जो मौत हुई है उसका जिम्मेदार क्या मुसलमान परिवार होगा और क्या इसको न्याय मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, ये मुद्दा कहाँ पर ख़त्म होगा वो तो अब पता नहीं है, पर इस मुद्दे को न्याय मिलेगा कि नहीं सबका एक ही कहना है। तो चलिए पांचवा मुद्दा क्या है वो भी जान लेते हैं। पांचवा और आखिरी मुद्दा जो कि बाड़मेर जिले के Sindhari तहसील से है, जहां पर भाणा मगरा नामक गांव में एक लड़की के साथ रात को ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तीन चार दरिंदे आते हैं और उसके साथ ज़बरदस्ती करते हैं और जब वो नहीं कर पाते तो उसका अपहरण करके कहीं अज्ञातवास में जाकर बाईसर बाईसर सब उसके साथ दुष्कर्म करते हैं। और सुबह जब होती है पीड़ित की मां जो अपने भाई और अपने पति से इसके बारे में बात करती है और ठीक दो तीन दिन बाद वो थाने में जाकर रिपोर्ट दर्ज करवाती है, पर Sindhari थाने में उसके द्वारा कोई रेस्पॉन्स नहीं मिलता, तो उसके बावजूद वो जिला पुलिस अधीक्षक के पास जाते हैं और उसके बाद कार्रवाई करते हैं, जिसमें पुलिस अधीक्षक द्वारा कहा जाता है कि लड़की का मेडिकल टेस्ट होगा और उसके बाद तीनों के ऊपर कानूनी कार्रवाई होगी और धाराओं के द्वारा उसको सज़ा भी मिलेगी। तो दोस्तों इनको भी न्याय मिलेगा क्या? सब एक से एक मुद्दे हैं और चलिए सबको न्याय मिलेगा कि नहीं कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।